अभी हम ल्यूसेंजी के मॉडेन इंडिया में पढ़ेंगे कम्यूनल अवोड्ट जिसको मेकडॉनल अवोर्ड्स भी बोलता है कम्यूनल अवोड्स पहले हम देखते इससे पहले क्या हुआ था है तो लास्ट लेक्षे में हमने डिसकॉस किया कि 2nd roundtable conference होती है और वो करते हैं अब 1932 जैनवरी में civil disobedience movement स्टार्ट होता है मतलब होता है क्योंकि सेकंड फेस चल रहा है भी civil disobedience मुवमेंट का उसके बाद सबसे पहले वहां कि क्या होता है कि गांधी जी को अरेस्ट कर देती है जैसे वह इंडिया राइव होता है जैसे वह इंडिया पहुचता है और उसके बाद जो सरदार पटेल है और उनके अलावा और भी कुछ लीडर्स थे जिनने अरेस्ट कर लिया जाता है और फाइनली कॉंग्रेस पार्टी पर फिर से बैन लग जाता है तो जैसे कोई इंडिया में आंजोलन स्टार्ट होता था सबसे पहले सीनियर लीडर को अरेस्ट किया जाता था और उनके बाद दूसरे नेताओं को अरेस्ट कर लेते थे और फिर कॉंग्रेस पर बैन लगा दिया जाता यह एक स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल था जो फॉलो होता था तो सेकेंड फेस ऑफ सिविल डिसोबीडियंस मुविंट में इतना ही इंपॉर्टन चीज़ है जो हमें जानने की है आप हम बात करते हैं आज के टॉपिक की जो है कम्यूनल अवार्ड तो अवार्ड का मतलब कुछ प्राइज नहीं दिया जा रहा है ब्रिटिश पॉलिटिकल लांगविज में सरकार की गोश्रा को अवार्ड टर्म यूज करते हैं उसके लिए जो सेकेंड राउंटेबल कॉन्फरेंस में बियार अमबेटकर ने एक सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर डिप्रेस्ट क्लासिस क की दिमांड की थी और उसी से रिलेटेट आया यह कमिनल अवार्ड तो कमिनल अवार्ड को अनाउंस किया गया था ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर रैमजे मकडॉनल ने आउगस 1932 में यह फिर से वही वाली बात हो गई डिवाइड औरूल वाली ब्रिटिश ने सोचा गां इस पूरे इवेंट पर गांदी जी का रियाक्शन क्या था गांदी जी ने इस कमिनल अवार्ड को अजन आटाक देखा हमारी इंडियन यूनिटी और नाशनलिजम पर गांदी जी ने बोला अपने जीते जीतों मैं यह होने नहीं दूँगा यह तो अचूत वर्ग को अचूत रखने की साजिश है और इससे तो कान्हूनी इने अचूत बना देगा कि जो depressed classes है वो institutionalize हो जाएंगी और government उनको हमेशा depressed classes में रखेंगी वो कभी mainstream में नहीं आ पाएंगे इस communal award को रोकने के लिए गांधी जी ने क्या किया उन्होंने अपने ब्रह्मास्टर का इस्तमाल किया वो आमरें भूख हड़ताल पे बैट गए उस टाइम गांधी जी थे यर्वादा जेल में और वहीं पे उन्होंने ये जो भूख हड़ताल थी वो की finally BR Ambedgar मान गए और हुआ पूना पैक्ट हम next lecture में पढ़ेंगे पूना पैक्ट के बारे में Thank you